Hello friends, welcome back to my channel bonsai hunter. आज हम बात करने वाले हैं ज़ामिया पाम के बारे में। ज़ामिया पाम, इसे cardboard palm के नाम से भी जाना जाता है। तो आज हम बात करेंगे इसकी केयर के बारे में कि ज़ामिया पाम की केयर कैसे की जाए, cardboard palm की केयर कैसे की जाए। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें ताकि आपको समय पे हमारे वीडियोस के अपडेट्स मिलते रहें। इस बारे में ऐसा माना जाता है कि ये हज़ारों साल पुराना प्लांट है। जब इस धरती पे डायनासोर्स थे तब भी ये प्लांट मौजूद था। फ्रेंड्स, इसकी केयर करना बहुत ही आसान है, एक बार लगाओ और भूल जाओ। location के बारे में जहाँ तक इसका सवाल है, आप इसे indoor भी रख सकते हैं और आउटडोर भी रख सकते हैं। indoor में हम इसे सेमी शेड में रखते हैं और आउटडोर में हम इसे फुल सन में रख सकते हैं। फुल सन में इसके ऊपर किसी तरह का लाइट का कोई इफेक्ट नहीं होता है। लेकिन अगर आप नर्सरी से नया नया प्लांट लेके आए हैं और वह ग्रीन हाउस में से लेके आए हैं तो इसे आप डायरेक्ट सनलाइट में बिल्कुल भी नहीं रखें। अगर आप नर्सरी से लाए हुए प्लांट को डायरेक्ट सनलाइट में रखते हैं तो ये बर्न हो जाएगा, इसकी लीव्स बर्न हो जाएगी। तो आप इसे धीरे धीरे करके लाइट के अंदर लेके आए हैं। पहले आप इसे सुबह 1 घंटे की धूप दें, 2-3 दिन बाद आप इसे थोड़ी और धूप दें और कुछ समय बाद 10 दिन 15 दिन बाद आप इसे फुल सन के अंदर रख सकते हैं। ये एक ऐसा प्लांट है जो landscaping के अंदर बहुत ही अच्छा लगता है और आप landscaping के अंदर इसे आसानी से लगा सकते हैं, इजी टू केयर है। दोस्तों, जहाँ तक इसकी सॉइल की बात है, इसे जो सॉइल चाहिए वो थोड़ी सी रिच होनी चाहिए, ऑर्गेनिक होनी चाहिए, लेकिन साथ साथ में वेल ड्रेन्ड भी होनी चाहिए क्योंकि इसे वाटर लॉगिंग बिल्कुल भी पसंद नहीं है। अगर वाटर लॉगिंग होगी तो इसका रूट रॉट हो सकता है। रूट रॉट के साथ साथ बरसात के अंदर इसके अंदर एक और प्रॉब्लम होती है, वह फंगल इन्फेक्शन की होती है। तो दोस्तों, बरसात के अंदर आप इसके ऊपर, इसके क्राउन के ऊपर कभी कभी फंगिसाइड का इस्तेमाल करते रहें। दोस्तों, जहाँ तक watering का सवाल है, इसे आप सप्ताह में एक बार भरपूर watering करें। सर्दियों में आप वाटर बिल्कुल आधा कर दें और बरसात के अंदर तो आप बिल्कुल भी इसे पानी न दें। पानी देने की इसे कोई आवश्यकता नहीं है। ये जो हवा में मॉइस्चर होता है उसे ये कैच कर लेता है। मिट्टी को चेक करें। अगर बरसात के अंदर आपको लगता है कि बरसात नहीं आई और मिट्टी गीली नहीं है, मिट्टी सूख रही है, तो आप इसे पानी दें।
दोस्तों, इससे पिछले एपिसोड में हमने बताया था कि प्लांट्स को और bonsai को watering कैसे करें, तो आप उसे अवश्य देखें और वो जो रूल्स हैं watering के इस प्लांट पे भी आप अप्लाई करें। दोस्तों, जहाँ तक फर्टिलाइज़र्स की बात है, हम इसे बैलेंस्ड फर्टिलाइज़र देते हैं। ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र के साथ साथ हम इसे बैलेंस्ड NPK 19 19 19 NPK भी दे सकते हैं। आप इसे महीने में एक बार फर्टिलाइज़र दें और मॉडरेट फर्टिलाइज़र दें, ज़्यादा एक्सेस मात्रा में फर्टिलाइज़र बिल्कुल भी न दें। मॉडरेट फर्टिलाइज़र में ये प्लांट खुश रहता है और अच्छी तरीके से ग्रो करता है। तो दोस्तों, आज ही आप भी लेके आइए एक cardboard palm, Zamia palm. बहुत ही खूबसूरत लगता है देखने में ये, और अपने गार्डन में अवश्य लगाएं एक जामिया पाम, लगाएं और भूल जाएं। तो दोस्तों, आज हमने जाना कि जामिया पाम की केयर कैसे की जाए, उसकी watering, उसकी सनलाइट, उसकी location और फर्टिलाइज़र के बारे में क्या क्या ध्यान रखा जाए। अगर आप इन छोटी छोटी बातों का ध्यान रखते हैं तो आपका प्लांट हेल्दी रहेगा। आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।